ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं Prahar times. एनसीपी की नगर सेविका ashreen raut, जो अब मुंब्रा प्रभाग समिति की सभापति भी बनी हैं, पिछले दिनों कई लोग ऐसे सभापति बने, आए और चले गए, कुछ पता नहीं चला। लेकिन जब से ये सभापति बनी है, पूरे मुंब्रा शहर में एक चर्चा का विषय बना हुआ है <clears throat> और हम उन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं कि जब से ये सभापति बनी है तब से क्या कुछ मीटिंग अटेंड की हैं और इनके क्या क्या आगे मुद्दे हैं।
अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहला तो जिन लोगों के घर और जिन लोगों की दुकानें गई हैं, रोज़गार जो है सबसे अहम मुद्दा है, क्योंकि हमारा मुंब्रा एक ऐसा है कि जहाँ पर लोग गरीब तबके के लोग ज़्यादा रहते हैं, तो इसके लिए जिनकी दुकानें टूटी हैं, जिनके घर गए हैं रोड वाइंडिंग में, तो उनको हम सबसे पहला उनका हक दिलाने की कोशिश करेंगे।
इस तरह से बात सामने आ रही है कि ऐसे कई लोग आए और चले गए, सभी ने ऐसे ऐसे दावे किए लेकिन कुछ हुआ नहीं है। तो कहीं ना कहीं आप जब से बनी है तब से शहर में कुछ उम्मीद जगी है, तो क्या आप अपने जो पद पे है उस पद को भरपूर निभाएंगी, लोगों पे उम्मीदों पर खरी उतरेंगी?
इंशाअल्लाह मैं अपनी पूरी पूरी कोशिश करूँगी। हमारे आमदार का साथ भी है और सभी नगर सेवकों का साथ मुझे मिला है अल्हम्दुलिल्लाह। सारे अधिकारियों से मेरी बात हुई है। मैंने जैसी अध्यक्ष का पद संभाला, सबसे पहला मैंने अधिकारियों की मीटिंग लगाई और उनसे कहा कि फर्स्ट रिस्पेक्ट आप नगर सेवक का रिस्पेक्ट नगर सेवक को दो, आपका रिस्पेक्ट हम आपको देते हैं। और इसकी खास वजह यही है कि एक दूसरे में ना इत्तिफाकी होने की वजह से लोगों के काम रुके पड़े हैं कहीं। तो हमारा सबसे पहला टारगेट जो है यही था कि हमारे रुके हुए काम कौन कौन से हैं, इसके ऊपर हम खुद पर्सनली ध्यान दें। वो रुके हैं तो उनको तेज़ी से करने की हमने मांग की है।
क्या क्या मुद्दा अहम है आपके लिए?
देखिए, सबसे अहम मुद्दा अभी तो यहाँ पे मुंब्रा में जो चल रहा है वो कब्रिस्तान का इशू बना हुआ है। तो इसमें मैं आप लोगों को बता दूँ कि ऊपर आसमान और नीचे कब्रिस्तान, तो जाहिर सी बात है पानी आना लाजिम है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह जितना बड़ा कब्रिस्तान हमें मिला है, इसमें अगर कोई कमी रह गई होगी तो हम कोशिश करेंगे कि आने वाले कल में वहाँ पे हमें कोई भी परेशानी या दिक्कत ना हो।
इस तरह से शहर में एक पानी का भी मुद्दा है और आप लोग भी कई बार गई हैं पानी का मोर्चा लेकर और अब आप सभापति भी बन गई, तो क्या पानी का मुद्दा कहाँ तक आप कितना उसका हल कर पाएंगे?
देखिए, कल ही मैं कमिश्नर साहब के पास आवाड़ साहब को लेकर गई थी। उसकी ख़ास वजह ये थी कि हमारे पानी की टंकियाँ बन रही है, तो उनका काम कहीं मतलब 80% तक काम हुआ है, 20% काम बाकी है। तो हमने मांग की है कि जल्द अज जल्द उस टंकी का काम कंप्लीट हो जाए, जिसकी वजह से सम्प पंप जो हमने करने लिया है, तो अगर वो काम हो जाता है तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक रिलीफ हो जाएगा और पानी का MLD भी 15 MLD बढ़ाया गया है। चाहते नहीं है कि मोर्चा और आंदोलन किया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे काम जो सत्ताधारी होने नहीं देते हैं, तो हमारी कोशिश ये रहती है कि एटलीस्ट हम हमारी आवाज़ जो हमारे जनता हमारे पीछे रह के हमारे साथ में रह के बोलती है, तो वो आवाज़ हम उन तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं विरोधियों की तक।
जिस तरह से आपने पहले बताया कि जो यहाँ पर जिनकी दुकानें तोड़ी गई थी रोड बेंडिंग के दौरान, तो लोगों के लिए आप किस तरह का काम कर रहे हैं आगे कि उन्हें जो है उनके हक मिल सके?
देखिए, कई मर्तबा हमारी मीटिंग्स हुई हैं अधिकारियों के साथ। हमारे आमदार आव्हाड साहब थे, कमिश्नर साहब है, राजू भाई है, हमारे पार्टी के सभी शमीम भाई हो, चाहे आनंद परांजपे साहब हो, मिलिंद पाटिल साहब जो विरोधी पक्ष नेता है, नजीब मुल्ला है और शानू पठान है, सारे नगर सेवक, नगर सेविकाएँ और पदाधिकारी मिलकर हमने जो है काफ़ी मर्तबा कमिश्नर के पास मीटिंग ली, जिसमें हमारे सैयद अली भाई साहब भी बढ़ चढ़ के आते हैं मीटिंगों में। तो हमारा हमेशा उनसे यही कहना था कि हमको जिन जिन जगहों पे रिजर्वेशन है मार्केट के लिए, हॉकर्स के लिए, तो हमको वो जगहों पर हमारे को मार्केट और हॉकर्स जोन दिया जाए।
तल ग्राउंड जो है जहाँ राजीव गांधी हॉकर्स यूनियन है, तो उससे थोड़ा हट कर ही जो है हॉकर्स जोन देने की बात सामने आ रही थी, तो क्या वो मिलेगा?
देखिए, कुछ प्रॉपर्टी जो है प्राइवेट रहती है तो उसमें कुछ दिक्कतें आती हैं, और जहाँ पे हॉकर जोन रिजर्वेशन है तो हम कोशिश करेंगे कि वहीं पे हॉकर जोन बन जाए।
जिस तरह से कब्रिस्तान की बात आपने कही, पानी भरने की तस्वीरें वायरल हुई, उसका जायज़ा लिया गया, तो फिर कहीं ना कहीं अगर आप लोगों की तरफ से कुछ कार्य कब्रिस्तान में और किया जा रहा है?
देखिए, आमदार डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड साहब का कंटिन्यू वहाँ पर दौरा रहता है, उनके साथ तमाम अधिकारी वर्ग रहते हैं। वहाँ पर जो भी मुनासिब और ज़रूरत का भी वहाँ पे ज़रूरत की जो चीज़ें हैं वो लाने की पूरी पूरी कोशिश की गई है।
जिस तरह से mumbra शहर में लगभग 400-500 से भी ज़्यादा tb के पेशेंट हैं, लेकिन उनको दवा नहीं मिल पा रही है और हालत बहुत बुरी है, बढ़ते ही जा रहे हैं। 3 से 4 साल तक लोग इलाज करा रहे हैं, लेकिन एक दिन दवा मिल रही है, 2 दिन नहीं मिल रही, जबकि tb के पेशेंट को रेगुलर दवा मिलनी चाहिए, जिसकी वजह से दवा न मिलने की वजह से उनकी हालत बद से बदतर होते जा रही है और जो हॉस्पिटल है वो कह रहे हैं कि हमारे पास दवा नहीं है। तो इस पर आप लोग कुछ काम कर रहे हैं?
देखिए, मैंने जैसे आपको बताया कि हम लोग कल कमिश्नर साहब के पास गए थे, उन सब मुद्दों में ये भी एक मुद्दा था। एक तो बर्थ सर्टिफिकेट वाला मामला था, डेथ सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट और नहीं हम लोग को जल्दी अवेलेबल होती है। खास करके डेथ सर्टिफिकेट पे मैं थोड़ी रोशनी डालूंगी कि आदमी यहाँ पर किसी की डेथ हुई रहती है और हमको सर्टिफिकेट के लिए घूमना पड़ता है जगह जगह।
तो उस पर हमारी कुछ चर्चा हुई, जहाँ पे केंद्रे साहब भी थे वहाँ पर मौजूद। तो हमने tb के जो वैक्सीन मिल नहीं रहे, जो इंजेक्शन्स मिल नहीं रहे हैं, तो उनसे हमने डिमांड की है कि आप जल्द से जल्द वो वैक्सीन, वो बोले हमको ख़रीदना पड़ेगा। हम बोले आदमी मरने के बाद आप ख़रीदोगे? तो उन्होंने हमें बोला है कि हम इमरजेंसी में कहीं से भी आपको इंजेक्शन अवेलेबल करके देते हैं।
लेकिन Prahar times ने जिस तरह से बात की है तो लोगों का कहना है कि आधार कार्ड मांगा जा रहा है इलाज के लिए, तो क्या आधार कार्ड अनिवार्य है क्या दिखाने के लिए वहाँ पर?
नहीं नहीं नहीं, हमारे तो कहीं पे ऐसा नज़र में आया नहीं है कि आधार कार्ड मांगा गया है करके।
नहीं है। लोग हमारे कैमरे पे बोले कि आधार कार्ड मांग रहे हैं डॉक्टर, आधार कार्ड लाइए फिर आपको दवा मिलेगी। तो आप लोगों ने क्या इस पर जायज़ा लिया, वहाँ गए?
नहीं, ऐसा तो है नहीं, हमारे तक तो कोई आए नहीं है। अगर आते तो फिर हम शायद उस पर कुछ एक्शन लेते, क्योंकि ऐसा तो कहीं है नहीं। क्योंकि हम अगर मुफ्त उनको इलाज कर रहे हैं तो उस वक्त उस दौरान में, उस पीरियड में हम लोग ऐसे कोई डॉक्यूमेंट तो चेक करते नहीं हैं। अगर कोई बीमार है तो इंसानियत के नाते उन्हें दवाएँ दी जाती है।
MM अली में जो अस्पताल बनाया जा रहा है 100 बेड का, वो कब तक तैयार हो?
MM वैली में जो बड़ा हॉस्पिटल अपना 100 बेड का बन रहा है, इसका काफ़ी हद तक काम हो गया है। इसमें जो स्टेशनरी की ज़रूरत थी वो स्टेशनरी स्टाफ और दीगर जितने भी वहाँ पे मशीनरी लगने वाली है, तो इसके लिए अभी ये आती महासभा में 19 तारीख की महासभा में वो पूरा प्रस्ताव दिया गया है और ये मेरे ख्याल से 17 करोड़ के आसपास का कुछ प्रस्ताव है और उसमें सारी मशीनरी और मेरे ख्याल से डायलिसिस सेंटर की भी कुछ मशीनरी रहेगी, तो ये सब चीज़ें वहाँ पे है। और उम्मीद है कमिश्नर साहब ने और आवाड़ साहब ने हमें आश्वासन दिलाया है कि ये जनवरी तक तो मेरे ख्याल से इसे ओपन करना ही करना है।
तो जिस तरह से खबरें सामने आ रही थी कि ये हॉस्पिटल 200 बेड का था, बाद में उसे 100 बेड का कर दिया गया, तो आखिर क्या रीज़न था जो इसे 100 बेड का किया गया?
देखिए, पहली बात तो कैसी है कि भले हम उसकी नींव 200 बेड की रखें, क्यों रखते हैं कि आगे जाके हमको उसको बढ़ाना रहता है। अभी पहले स्टार्ट तो होने दो उसको। कैसा है, अगर हम 100 बेड का ही हॉस्पिटल सोच के अगर उसकी नींव रखेंगे तो फिर हम उसको आगे बढ़ाने जाएंगे, फिर लोग माहिती के अधिकार वाले बोलेंगे भाई ये धोखादायक है, ये 100 बेड का ही था, इसको आपने 200 बेड का क्यों किया। हमारे यहाँ पे mumbra में काम करने की दिक्कत यही होती है कि अच्छा करो तो भी सुनो, यानी दोनों तरफ से देते हैं ये चीज़ें। बहरहाल इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो जल्द अज जल्द हमारे mumbra के लोगों के लिए ये हॉस्पिटल।
तो जिस तरह से अभी tb की बात सामने आई है, तो क्या कि कब तक tb की दवा जो है शहर में उपलब्ध हो पाएगी?
देखिए, केंद्रीय साहब ने हमको बोले हैं कि मैं 2 से 3 दिन के अंदर आपको 3 कैंप देता हूँ। एक आनंद कोलीवाड़े में देता हूँ, दूसरा डायमंड हॉल के पास जहाँ पे हमारा वो केंद्र है वहाँ देता हूँ, और एक mumbra में सॉरी kausa में आपको जहाँ चाहिए सेंटर में आपको देता हूँ। तो 3 जगहों पे उन्होंने सेंटर देने की बात की है, प्लस वहाँ पे वो इंजेक्शन भी अवेलेबल रहेंगे जो दवाइयाँ हैं वो।
तो जैसा कि आपने सुना कि जो है ashreen raut है, उनका कहना है कि जो tb की दवा mumbra शहर में काफ़ी लोग परेशान हैं tb ki दवा को लेकर, क्योंकि दवा मिल नहीं रही है, उन पर भी उनकी नज़र बनी हुई है। जल्द ही जो है tb के लिए जो है मरीजों को दवा उपलब्ध कराने की बात इन्होंने कही है। और रही बात अस्पताल की, तो जो इमाम अली में अस्पताल 100 बेड का बनाया जा रहा है, वो भी बताया जा रहा है कि जनवरी तक mumbra शहर को वो अस्पताल बनाकर दिया जाएगा। कैमरामैन रहमान के साथ इस्लामुद्दीन खान, Prahar times, mumbra.